नमस्कार, Navnita राजपूत एक छोटी सी वीडियो लेके आई है पर्यावरण पे। तो आज हम इस पूरी वीडियो में पर्यावरण की ही बातें करने वाले हैं, तो शुरू करते हैं। तो आप सोचिए, कभी आपने सोचा है अगर ये फूल पौधे, पेड़ पौधे, तालाब, पानी, नदियाँ ना होती, ये तितलियाँ उड़ती ना, तो पृथ्वी कैसी होती? हाँ, बेरंग, बिना किसी चीज़ के, और कितनी बोरिंग होती है ना। तो आप सबको पता है कि जीवित रहने के लिए हम सब एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। हम पेड़ पौधों पे, पेड़ पौधे हम पे, जानवरों पे, मतलब हमारा एक फूड चेन होता है। हर एक प्राणी जीवित रहने के लिए दूसरे पर निर्भर करता है। देख लीजिए, हम पौधों से, पेड़ पौधों से ऑक्सीजन लेते हैं और वो हमसे कार्बन डाइऑक्साइड, है ना। कितना अजीब सी ये चीज़ है, बट सच है। अब आप देखिए कि इंसानों ने पृथ्वी पर कितना नाश किया है, गंदगी फैला दी। नदियाँ आज साफ पानी नहीं है नदियों में, मछलियाँ मर रही हैं प्लास्टिक के वजह से, पेड़ पौधे काटे जा रहे हैं पर उतने उगाए नहीं जा रहे। साल भर हमेशा हर साल गर्मियों में जंगलों में आग लगती है, पर उसका क्या, क्या हम कुछ कर पा रहे हैं? वो तो नेचुरल है, बट अगर हर एक व्यक्ति एक पौधा, एक जानवर की खाना दिला दे, पौधा लगा दे, कितना अच्छा होगा। सब कितने खुश होंगे पृथ्वी पे। वो चींटी से लेके हाथी जिराफ तक, यानी कि हम भी बीच में हैं, कितने खुश होंगे ना। अब आप देखिए, अगर हम कचरा ना फैलाएं, पानी को साफ रखें, पॉलीथीन का उपयोग कम करें, पेड़ पौधे लगाएं और किसी भी जीव जंतु को हानि ना पहुंचाएं, तो पृथ्वी आज और खिलखिला उठेगी। शायद हमने पृथ्वी पर इतना अत्याचार किया है, तभी पर्यावरण जो अपने आप को बचाना चाहती है, अपने ही बाकी जीव जंतुओं को बचाना चाहती है, शायद उसी ने हमें ये दंड दिया है कि आज हम अपने ही घर के अंदर बंद हैं। कभी हम जाया करते थे चिड़ियाघर में, वो चार दीवारी के बीच में बंद जानवरों को देखने के लिए, उनका, उनसे मनोरंजन लेते थे कि अरे वो देखो हाथी, अरे वो देखो कितना सुंदर बंदर है। आज वही कई बार गलियों में नज़र आ जाते हैं, बंदर तो आते हैं, हाथी अभी तक नहीं आए हैं इस साइड, मोर देखे हैं।
कितना अच्छा लगता है। वो भी आते हैं अपने पूर्वजों के स्थल को देखने, अपने पुराने जीवन में अपने जो पुरानी चीज़ें थीं उसको देखने। अब आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने पर्यावरण की रक्षा करना चाहते हैं या आप भी इस पृथ्वी को हमेशा के लिए छोड़ के जाना चाहते हैं, यानी कि मनुष्य जाति समाप्त लुप्त हो जाएगी। निर्णय आपका है। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। धन्यवाद।